दोस्तों, वैसे तो हमारी सरकार के कई भक्त, या कह लीजिए कि इस देश की सत्ताधीन पार्टी के कई भक्त आपको जगह जगह मिल जाएंगे, लेकिन कुछ भक्त ऐसे भी हैं जिनको बनाया गया है हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी द्वारा, ऐसा आरोप लगता है। और उसके बाद जब वो उनका सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं तो चाहे वो गलत करें चाहे सही करें, उनका सपोर्ट होना शुरू हो जाता है दोस्तों, वो बचते चले जाते हैं और उनको बचाया चला जाता है, पूरा का पूरा कारवां जो है वो चलता रहता है। दोस्तों, अभी मैं जो बात कर रही हूँ वो बात कर रही हूँ elvish yadav की। जी हाँ, यूट्यूबर elvish yadav. elvish yadav की मुश्किलें अब बढ़ने वाली है। थोड़े समय पहले दोस्तों इनके ऊपर एक मामला दर्ज हुआ था, बहुत चर्चा में आया था मामला, भागे भागे फिर रहे थे, इनके ऊपर रेव पार्टी में सांप का जहर मंगाने का आरोप लगा था। और ये जो आरोप इनके ऊपर लगा था इसमें कुछ लोगों की गिरफ्तारी भी हुई थी, इनके खिलाफ मामला भी दर्ज किया गया था थाने में। और थाने में जब मामला दर्ज किया गया तो साहब ने वीडियो जारी करके कहा कि जो उनके खिलाफ फैलाया जा रहा है वो बिल्कुल झूठ है, सरासर झूठ है, इसमें एक प्रतिशत की भी सच्चाई नहीं है। अब एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि जिस सांप के जहर को मंगाने की बात चल रही थी वो सच थी, उसमें झूठ नहीं था। पूरा मामला क्या है और मामले में खुलासा क्या है दोस्तों, दोनों इस खबर में आपको बताऊंगी। उम्मीद करती हूँ आखिर तक इस वीडियो में आप मेरे साथ बने रहेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, आपको याद होगा जब elvish yadav bigg boss से निकलकर बिग बॉस के विजेता के तौर पर हरियाणा लौटे थे तो उनका स्वागत खुद सीएम मनोहर लाल खट्टर ने हाथ उठाकर किया था। इनके सपोर्ट में, साहब के सपोर्ट में कई लाख लोग, मैदान जो है पट गया था, मैदान खचाखच भरा था, जगह नहीं थी मैदान में खड़े होने की। और उस मैदान में जहां पर लोगों के खड़े होने की जगह नहीं थी, मंच से मनोहर लाल खट्टर साहब इनका अभिवादन करते नजर आए थे। अब हम तो कहेंगे जो खबर हम बताने वाले हैं, अगर हो सके दोस्तों तो मनोहर लाल खट्टर तक साहब भी आप पहुंचा दें ये खबर, क्योंकि उनको भी तो पता चलना चाहिए ना कि जिनका हाथ उठाकर और जिनको बधाई दी जा रही थी, असल में elvish yadav किन किन आरोपों में घिरे हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी शुरुआत में ही कि ये जो आरोप लगाने की शुरुआत हुई थी दोस्तों, मेनका गांधी की तरफ से हुई थी। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी की वरिष्ठ नेता मेनका गांधी की तरफ से हुई थी और उन्होंने इनकी गिरफ्तारी की भी मांग की थी elvish yadav की। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस पूरे मामले में खुलासा क्या हुआ है। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त आपको मैं एबीपी न्यूज की खबर दिखा रही हूँ दोस्तों, जिसका कहना है कि elvish yadav केस, रेव पार्टियों में इस्तेमाल हो रहा था सांप का जहर, एफएसएल जांच में बड़ा खुलासा।
ये जो खबर है कहती है, देखिए कि bigg boss fame elvish yadav की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। रेव पार्टियों में सांपों का जहर सप्लाई करने के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। noida police ने इसकी जांच के लिए जयपुर एफएसएल को इसके सैंपल भेजे थे। अब एफएसएल रिपोर्ट में दोबारा कोबरा करैत प्रजाति के सांपों का जहर पाया गया है। जी हाँ, एफएसएल रिपोर्ट में कोबरा करैत प्रजाति के सांपों का जहर पाया गया है। Famous YouTube elvish YouTuber elvish yadav समेत स्पैरो के खिलाफ सेक्टर उनचास थाने में दर्ज मुकदमा जो है वो दोस्तों था। और बीजेपी सांसद, जैसे मैंने कहा, बीजेपी सांसद मेनका गांधी के एनजीओ पीएफए द्वारा elvish yadav के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस पूरे मामले में स्पैरो जितने सपेरे थे उनको पुलिस ने जेल भेज दिया था। वहीं स्पैरो के आ, आ, कब्जे से बरामद सांपों के जहर को भेजा था। इसे जांच के लिए एफएसएल लैब भेजा गया था। सांप तस्करी और नोएडा में रेव पार्टी मामले में धीरे धीरे जैसे जैसे जांच बढ़ती गई, बीते साल नवंबर में आरोपियों को रिमांड में लेने के बाद noida police उनसे कई घंटे तक पूछताछ कर चुकी है और इस पूछताछ में पुलिस के सामने कई आरोपियों ने कई खुलासे जो है किए थे। डिमांड के मुताबिक इंतजाम किया जाता था। सांपों के जहर का इंतजाम डिमांड के मुताबिक किया जाता था कि किसको कितना जहर चाहिए, किसको कैसा जहर चाहिए, किस सांप का जहर चाहिए, इसका इंतजाम किया जाता था इस पार्टी में। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये खबर कहती है दोस्तों। इस खबर का कहना है कि आरोपियों ने, जब आरोपी को गिरफ्तार किया गया था तो आरोपियों ने ये जानकारी दी थी कि elvish yadav की पार्टियों में बदरपुर से सांप लाए जाते थे। ध्यान से सुनिएगा, आरोपी राहुल नाम का जो व्यक्ति था उसने पुलिस को यह जानकारी दी थी दोस्तों कि रेव पार्टी में सांप और जहर का इंतजाम वो करता था। जैसी डिमांड होती थी उसी के अनुसार सपेरे से लेकर ट्रेनर और बाकी चीजें प्रोवाइड कराता था। उसने पुलिस को कुछ अन्य आरोपियों के नाम भी बताए थे जो रेव पार्टी में बीन प्रोग्राम और सांपों का खेल करवाते थे। उनमें से कुछ ऐसे भी थे जिनकी एल्विश और फालिजपुरिया से कनेक्शन था। उसके बाद से ही पुलिस उसका पता लगाने में जुट गई है दोस्तों। एनजीओ का दावा है कि बिग बॉस विजेता elvish yadav नोएडा में रेव पार्टी किया करते थे और पुलिस ने पीएफए के शिकायत पर एल्विश की रेव पार्टी करने वाली जगह पर छापेमारी कर पांच लोगों को गिरफ्तार कर लिया था और उनसे नौ जहरीले सांप बरामद किए थे। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि सांप बहुत बुरी तरीके से फंस गया। मैं साहब साहब बार बार क्यों कह रही हूँ दोस्तों, आप भी सोच रहे होंगे elvish yadav एक यूट्यूबर है, इतने संगीन आरोप हैं और अब तो ऐसा लग रहा है कि आरोपों की पुष्टि भी हो जाएगी, ऐसे में भी इसको साहब कहना ये कहाँ तक सही है। तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि elvish yadav की तस्वीरें हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी के कई माननीय नेताओं की साथ खिंचवाई हुई है। और तो और आपको याद होगा जब बिग बॉस में elvish yadav गए थे तो स्मृति ईरानी जी जी हाँ, उनसे किसी फैन ने पूछा कि बिग बॉस में elvish yadav गए हैं, elvish yadav को लेकर आप क्या बोलना चाहेंगी? उन्होंने स्टोरी में बाकायदा ये कहा था कि वो वहां कैसे पहुंच गया। ऐसे जो आ, इतने खुलकर दोस्तों अगर कोई नेता कुछ बोले ना किसी यूट्यूबर के बारे में, तो आप वहां से संबंध का अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने अंदर तक इन साहब की पूछ होगी। और सबसे जरूरी बात तो ये कि जब पहुंच है तभी तो खुद मनोहर लाल खट्टर जहां वो रहते हैं हरियाणा में elvish yadav, उसी हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर आकर उनकी आवभगत कर रहे हैं, उनका स्वागत कर रहे हैं, उनको बधाई दे रहे हैं बिग बॉस जीतने की। इसका मतलब तो आप समझ ही सकते हैं, ये शायद मुझे आगे आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो क्या ये जो कॉन्टैक्ट्स हैं अंदर तक के, इस पूरी रिपोर्ट पर क्या ये कॉन्टैक्ट्स भारी पड़ जाएंगे? क्या ऐसा हो सकता है? अभी तक तो देखिए दोस्तों, बहुत समय पहले मामला आया था सामने और तब से लेकर अब तक मामले पर एकदम पर्दा डाल दिया गया, ऐसे मामले को दबाया गया जैसे मानिए कुछ हुआ ही ना हो। लेकिन अब दोबारा जब खुलासा हुआ है तो सबकी निगाहें इसी बात पर टिकी है कि कायदे से अभी तक तो इनकी गिरफ्तारी हो जानी चाहिए, इनको गिरफ्त में लिया जाना चाहिए, लेकिन अभी तक अगर गिरफ्त में नहीं लिया गया है तो क्या इनको छोड़ने का इरादा है? क्या इनके ऊपर लगे आरोपों को निराधार साबित करने का इरादा है? इरादा क्या है, सवाल ये पूछा जा रहा है। दोस्तों इस पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।